फिरोजाबाद शिकोहाबाद में विद्युत विभाग कर्मचारियों को व्यापारियों से रिश्वत लेना पड़ा महंगा। विद्युत विभाग कर्मचारियों का व्यापारियों से जमकर हुआ बवाल, हुई मारपीट। शिकोहाबाद में विद्युत विभाग कर्मचारियों के द्वारा व्यापारी वर्ग से अवैध वसूली को लेकर दोनों पक्षों में हुई जमकर मारपीट। व्यापारी वर्गों का कहना है कि यह विद्युत विभाग कर्मचारी प्रत्येक महीने पाँच हजार मांगने की बात कर रहे थे। इस बात को लेकर दिलीप कुमार कालीचरण कपड़े वाले की दुकान के सामने बड़ा बाजार शिकोहाबाद परिषद में मोहित बंसल सभासद एवं कन्हैयालाल बंसल पुत्र बसंत लाल बंसल निवासी रहट गली शिकोहाबाद का आरोप है, यह विद्युत विभाग के कर्मचारियों हम दुकानदारों से प्रति महीने पाँच हजार रुपये लेने वाली बात कह रहे थे। ना देने पर हमको धमकी दे रहे थे कि आपके नाम में एफआईआर कर दी जाएगी। सभासद के मोहित बंसल के द्वारा मिली जानकारी में पता चला है कि यह विद्युत विभाग कर्मचारी आए दिन व्यापारी वर्ग को परेशान करते हैं, डराते हैं, धमकाते हैं, अवैध तरीके से पैसे वसूल करते हैं, ना देने पर धमकी देते हैं कि तुम्हारे नाम पर एफआईआर कर दी जाएगी। इन विद्युत विभाग कर्मचारियों ने व्यापारी वर्गों से लूट मचा रखी है। पूरा मामला बड़ा बाजार शिकोहाबाद का है।
पाँच छह व्यक्ति दलाली करते हैं, इनका काम ही दलाली का है, इनके पास ना कोई आईडी है ना कुछ है, ये सिर्फ धंधा करते हैं। और विद्युत का एक जेई अनिल जेई, उनका भतीजा अतुल नाम का है, वो अपने को खुद जेई बताता है और हमारे पिताजी से पाँच हजार रुपये मांग रहे हैं। इनसे सभी व्यापारी उत्पीड़न है, हम इसके खिलाफ कार्रवाई करेंगे।